Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. So guys, यहाँ पे जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, मोहित वर्मा जी ने एक मुझसे क्वेश्चन पूछा था कि सर passport डिस्पैच हो चुका है तो ये मेरे घर पर कब पहुँच जाएगा या फिर मुझे ट्रैकिंग आईडी कब तक मिल जाएगी। तो गाइज़ ये क्वेश्चन हर किसी के मन में आता है जब passport वहाँ पे आपको स्टेटस में शो होता है कि passport डिस्पैच हो चुका है, तो ये हर किसी के मन में डाउट ज़रूर आ रहा होगा कि ये कब तक मेरे घर पर पहुँच जाएगी या फिर ट्रैकिंग आईडी जनरेट हो जाती है और जब आप उसको ट्रैक करते हैं तो आप वहाँ पे कुछ स्टेटस शो नहीं करता है आपको स्पीड पोस्ट से, तो आप बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं। तो गाइज़ आज की इस वीडियो में मैं आपको ये डिटेल में बताऊंगा और इस इस क्वेश्चन को मुझे वीडियो फॉर्म में लाने का इसलिए ज़रूरत पड़ा क्योंकि मैं चाहता था कि ऐसे बहुत लोगों के मन में ये डाउट ज़रूर आ रहा होगा, तो मैंने सोचा कि इस क्वेश्चन को मैं क्यों ना वीडियो बना दूं जिससे वीडियो फॉर्म में सभी लोगों तक ये मैसेज चला जाए और सभी की जो क्वेश्चन आ रहा होगा उसका सोल्यूशन मिल जाए। तो गाइज़ आइए बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ सबसे पहले मैं बता दूं कि काफ़ी दिनों से मैं वीडियो नहीं डाल पा रहा था क्योंकि मेरा एग्जाम चल रहा था, तो आज से आपको रेगुलर वीडियो इस चैनल पे मिलेंगे, तो चैनल के साथ जरूर जुड़े रहें। तो गाइज़ जैसे कि आप जब आपका passport प्रिंटिंग के बाद डिस्पैच किया जाता है तो आपको वहाँ पे शो हो जाता है कि आपका passport डिस्पैच हो चुका है और आपको ट्रैकिंग आईडी भी वहाँ पे मिल जाती है। लेकिन गाइज़ एक्चुअल रीज़न ये है कि आपका passport डिस्पैच हुआ ही नहीं रहता है। तो आ, कब होता है वो? तो गाइज़ जैसे ही आपका passport रीजनल passport ऑफिस में आपका passport प्रिंटिंग की प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो जाती है, उसके बाद वहाँ पे आपका जो ट्रैकिंग नंबर है, जो स्पीड पोस्ट है, वो लोग के पास ऑलरेडी बहुत सारे रहते हैं, तो वो लोग क्या करते हैं कि वो लोग लगा देते हैं और वही वाला सिस्टम में अपडेट कर देते हैं। तो रीजनल passport ऑफिस की तरफ से आपको ये पता चल जाता है कि मेरा passport डिस्पैच हो चुका है और ट्रैकिंग आईडी भी आपको मिल जाती है। गाइस एक्चुअल रीज़न ये है कि आपकी passport ना ही डिस्पैच किया गया है और ना ही आपको वो ट्रैकिंग आईडी को अपडेट किया गया है। तो वो कब अपडेट होगा? तो गाइस जैसे ही आपकी passport पर वो ट्रैकिंग आईडी का टैग लगता है तो गाइज़ उसके बाद आपको दो से चार दिन उसी में लग जाता है, चार से पाँच दिन भी कई बार लग जाता है, जिसमें वो क्या होता है कि वो रीजनल passport ऑफिस से जो स्पीड पोस्ट का एक बंदा आएगा और फिर ले जाएगा अपने ऑफिस में और वहाँ पे अपडेट करेगा। तो फिर उसके चार से पाँच दिन बाद आपका जो डिस्पैच की प्रक्रिया है वो स्टार्ट किया जाता है और आपको पहले ही अपडेट कर दिया जाता है कि आपका अब डिस्पैच हो चुका है, जबकि वो हुआ नहीं रहता है। वो टैग लगने के बाद आपका वहीं पे रखा रहता है और जैसे ही उस लोकेशन का पूरा का पूरा passport रेडी हो जाता है तब वो लोग भेजता है। तो इस प्रोसेस में चार से पाँच दिन लग जाता है और उसके बाद जब ये आपका एक्चुअल में डिस्पैच कर दिया जाता है स्पीड पोस्ट के तरफ से, जब ये ऑफिस में पहुंच जाता है वहाँ पे पोस्ट ऑफिस में, तो पोस्ट ऑफिस से जब डिस्पैच होता है तो वो आपके लोकेशन पर डिपेंड करता है कि आपका कितना दूर है वहाँ से, आपकी जो रीजनल passport ऑफिस से आपका जो घर है वो कितना दूर है। तो अगर ज़्यादा का डिस्टेंस नहीं है तो फिर आपको दो से तीन दिन में मिल जाएगा और मैक्सिमम यहाँ पे आपको एक हफ्ता लग जाएगा। तो कुल मिलाकर अगर पूरी बात करें तो आपको सात से लेकर बारह दिन का तो वेट करना ही पड़ेगा, सात से पंद्रह दिन, बारह दिन ऐसे ही करके आपको वहाँ पे passport जो है वो आपको मिल जाएगा। और अगर नहीं भी आपको कोई कॉल आती है तो आपको passport ऑफिस से कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट कर लेना है, जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। तो यहाँ पे आपको ये हेल्पलाइन नंबर है स्पीड पोस्ट का, तो वहाँ पे आप बात कर सकते हैं, आपकी पूरी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। और गाइज अगर यहाँ से नहीं मिल पाती तो आपकी एरिया का पोस्ट ऑफिस है, आप वहाँ से भी पता कर सकते हैं। तो गाइज I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई होगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर share करें और रेगुलर वीडियोस पाने के लिए इस चैनल पर बने रहें।